नमस्कार सांथियों मैं आभिशेख अपनी यूटुब चैनल एवन एस्टोडी एडिया पर आप सभी का स्वागत करता हूं आज हम बात करेंगे भारत सरकार की योजनाओं के बारे में कौन सी योजना कब शुर्वात हुई तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखते हैं निती आयोग एक जनवरी 2015 को लागू हुआ था इसके बाद हिर्द योजना 21 जनवरी 2015 को इस योजना को लागू किया गया था अगला है आपका बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015 को लागू किया गया था सुकन्या समरीधी योजना 22 जनवरी 2015 को इस योजना को भी लागू किया गया था मुद्रा बैंक योजना 8 अपरेल 2015 को लागू किया गया था परधान मंतरी सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015 को इस योजना को लागू किया गया था अटल पेंशन योजना 9 माई 2015 को भी इस योजना का उदगाटन किया गया था परधान मंत्री जीवन ज्योती योजना 9 माई 2015 को इस योजना का भी उदगाटन किया गया था देखते हैं आगे उस्ताद योजना 14 माई 2015 को लाव किया गया था अगला है आपका पर्धान मंत्री आवास योजना 25 जून 2015 को लागू किया गया था अमरूत योजना 25 जून 2015 को लागू किया गया था स्मार्ट सिटी योजना इस योजना को 25 जून को ही लागू किया गया था डिजिटल इंडिया मिशन एक जुलाई 2015 को लागू किया गया था एसकिल इंडिया मिशन 15 जुलाई 2015 को लागू किया गया था नेक्स्ट है आपका दिन द्याल उपाध्याय ग्राम जोती योजना इसको भी 25 जुलाई 2015 को लागू किया गया था नई मन्जील 8 अगस्त 2015 को लागू किया गया था सहज योजना 30 अगस्त 2015 को लागू किया गया था स्वाब लंबम स्वास्त योजना इस योजना को 31 सितंबर 2015 को लागू किया गया था मेक इन इंडिया 25 सितंबर 2015 को लागू किया गया था इंप्रिंटी इंडिया योजन इस योजनना को पांच नूम्भर 2015 को लागु किया गया था स्वर्न बुर्द्री करन यजन इसको भी पांच नूम्भर 2015 को लागु किया गया था करीजाद इक्या हो गया उधाय योजना इस योजना को भी पांच महें 2015 को लागू किया गया था वन रेंक वन फेंशन योजना इसको 7 नुवांबर 2015 को लागू किया गया था जग्यान योजना 30 नूमबर 2015 को लागू किया गया था किलकारी योजना 25 दिसंबर 2015 को लागू किया गया था नमामी गंगे अभियान का पहला चरण 5 जनवरी 2016 को लागू किया गया था जोकि आपको बनारस के असी घार से सुरू किया गया था स्टार्ट अफ इंडिया 16 जनवरी 2016 को लागु किया गया था परदहान वंत्री फसल बीमा योजना 18 फरवरी 2016 को लागु किया गया था देखते हैं नेक्स्ट सेतु भारतम प्रियोजना 4 मई 2016 को लागु किया गया था स्टेंड अप इंडिया योजना पांच अप्रेल 2016 को लाउ किया गया था आगे देखते हैं गराम योदा से भारत उधाय अभियान यह योजना 14 अप्रेल 2016 को लाउ किया गया था परधान मंत्री उज्वला योजना एक माई 2016 को लाउ किया गया था पर्धान मंत्री क्रीशी सिंचाई योजना 31 मई 2016 को लागू किया गया था राष्टिये आपदा परवंधन योजना 1 जून 2016 को लागू किया गया था आगे देखते हैं नमामी गंगे कार्चक्रम 7 जुलाई 2016 को एक बार फिर से रूप में आया गॉस्फोर्ड इंडिया साणी च्री चाव सितमबर में 2016 को लागू किया गया था अग्योजना 21 अक्टूबर 2016 को लागू किया गया था स्सूला योजना एक नमबर 10 साथ उजाला योजना सौरे यहां पर गल्लत टैपिं हो गया है खु नमिए ऊजला एक नमबर 2016 को हुआ था परधान मंत्री युवा योजना 9 नमबर 2016 को लागु किया गया था भीम एपकी शुरुवाद 30 दिसंबर 2016 से हुई थी भारत नेट पर योजना फेज 2 19 जुलाई 2017 से चालू हुआ था परधान मंत्री युवा योजना 21 जुलाई 2017 को लागु किया गया था आजिवका ग्रामिन एक्सप्रेस योजना 21 अगस्त 2017 को लागु किया गया था परधान मंत्री सहज बिजली हर घर योजना सभागी योजना 25 सितंबर 2017 को लागु किया गया था साथ ही अभियान 24 अक्टूबर 2017 को लागू किया गया था तो आज का वीडियो यह कैसा लगा वीडियो अगर अच्छा लगए तो लाइक कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ है शेयर कर दीजेगा और एक बात वीडियो मेरे चैनल को अगर फर्स्ट बार आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा धन्यवाद जैहींद